जय माँ काली दोस्तों, कैसे हो आप सब दोस्तों? आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan YouTube channel में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ, सपने में अगर आपको ये दिख रहा है जो मैं बताऊँगी तो किसी ने आपके घर में भूत प्रेत की शक्ति यानी कि नेगेटिविटी शक्ति आपके घर में छोड़ रखी है, तभी आपको सपने के माध्यम में ये सब दिखता है। तो अगर आपको भी तो दिखता नहीं है कहीं, इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना ताकि आपको भी पता चल जाए। तो बताने से पहले मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को subscribe to like share comment ज़रूर कर देना, क्योंकि इस चैनल पे आपको आगे आगे ऐसी ऐसी वीडियो मिलने वाली है जो आपको कहीं नहीं मिली होगी। यदि आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं, उसका आंसर मैं आपको ज़रूर दूँगी, क्योंकि वहाँ पर मैं सभी भक्तों का जो जो मेरे से पूछते हैं उनका आंसर देती हूँ। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बताऊंगी, सपने में अगर आपको इस तरीके का दिखाई देता है सपना, तो समझ लेना कि आपके घर में भूत प्रेत की शक्ति किसी ने छोड़ रखी है, या फिर कहीं से चौराहे से लग के आ गई है, या फिर शमशान से लगकर आ गई है। तो दोस्तों, सबसे पहले सपने के माध्यम में आपको गलत तरीके के सपने दिखना, यानी कि आप लोगों को कोई एक औरत और एक आदमी गलत काम करते हुए दिखना, मतलब संबंध बनाना। तो संबंध बनाना ये व्यक्ति अगर किसी को सपने के माध्यम में दिखते हैं तो उसके घर में नेगेटिव शक्ति होती है, ठीक है। जो भूत प्रेत की शक्ति होती है वो ही उसको करते हुए दिखते हैं और आपको इस तरीके का सपना दिखाते हैं, वो गलत गंदा। ये सपने सभी को दिखते होंगे, मैं मानती हूँ। जो पूजा पाठ करते हैं ना, उनको भी अगर ये सपने दिखते हैं तो उनके ऊपर भी कुछ ना कुछ चीज़ ज़रूर होती है या फिर उनके घर में होती है। ये मत समझना कि हम पूजा पाठ करते हैं तो हमारे ऊपर ये सब चीज़ें नहीं हो पाएगी, ऐसा कुछ नहीं है। ये चीज़ हर किसी व्यक्ति पे हो सकती है, बट ये है कि पूजा पाठ से आप लोगों को बचाव काफ़ी होता है, यानी कि आपका ये नुकसान नहीं पहुंचा पाते हैं, आपकी स्वयं देवी देवता रक्षा करते हैं, ठीक है। इस तरीके का अगर आपको सपना दिख रहा है तो आपके घर में भूत प्रेत की शक्ति किसी ने छोड़ रखी है। और दूसरी बात, आपको सपने के माध्यम में खून दिखना, कोई व्यक्ति आपके पीछे भग रहा है आपको मारने के लिए, कोई ऐसा डरावना भूत कोई भग रहा है आपके और आपको दिख नहीं रहा और आप डर के मारे भग रहे हो उससे, तो वो भी भूत प्रेत के संकेत होते हैं। जब आपके घर में नेगेटिव शक्तियाँ होती है तो आपको इस तरीके के ही सपने दिखाई देते हैं। तो ये तरीके के सपने अगर आपको भी दिख रहे हैं तो आपके घर में भूत प्रेत किसी ने छोड़ रखा है और उसका बचाव कैसे करना है ये मैं आपको बता दूंगी, ठीक है। तो दोस्तों, इस तरीके के सपने आपको भी दिखते हैं तो मुझे कमेंट में बताना है। और दूसरी बात दोस्तों कि हमें कभी भी अगर इस तरीके के सपने दिखते हैं तो हमें स्वयं उठकर माता काली का नाम लेना चाहिए, क्योंकि एक माता काली ही है जो इन सब चीज़ों से आपकी रक्षा कर सकती है और बचा सकती है। और यदि आप लोगों को इस तरीके के सपने दिखते हैं, कोई व्यक्ति आपके पीछे भाग रहा है, कोई इंसान मतलब कोई भूत प्रेत आपको खाते हुए दिख रहा है, मीट, मछली और दारू पीता हुआ दिख रहा है। तो इस तरीके का सपना अगर आपको दिखता है तो आपके घर में नेगेटिव शक्तियाँ हैं। और आपको कभी कभी अपने घर में ऐसा मतलब डर सा लगता है। जिनके घर में ये भूत प्रेत की शक्तियाँ होती हैं ना, उनको अपने आप ही डर सा लगता है, अपने खुद के घर में डर लगता है या फिर खुद के कमरे में जहाँ सोते हैं वहाँ डर लगता है। कभी ऐसी अजीब सी आवाज़ें आती हैं, कभी छम छम की आवाज़ आती है, कभी छत पे जाते हो तो छत पे आपको ऐसा लगता है कि हमारे पास कोई खड़ा है, कोई हमारे पास से जा रहा है, ऐसा महसूस होता है तो आपके घर में नेगेटिव शक्ति है। अब उस नेगेटिव शक्ति को आप लोग कैसे दूर कर सकते हो, ये मैं आपको बता देती हूँ। तो उसको दूर करने के लिए दोस्तों आपको शनिवार के दिन आपको ये उपाय करना है, पीली सरसों ले लेनी है। यदि आप किसी भी देवी देवता की पूजा करते हैं, उनके मंत्र का जाप करते हैं, जो भी आप सबसे ज़्यादा जिस मंत्र का जाप करते हैं, उस मंत्र को राई को ले लेना है आपको, हाथ में रखकर उस मंत्र का आपको जाप करना है, ठीक है। कितनी बार करना है? ग्यारह बार कर लो या फिर इक्कीस बार कर लो या फिर इक्यावन बार कर लो, ठीक है? इनमें से आप कर सकते हो। तो इक्कीस बार भी करोगे तब भी सही है, ग्यारह बार भी करोगे तब भी सही है। तो करके आप लोगों को माता काली से विनती करनी है, हे माँ काली, यदि हमारे घर में कोई भी नेगेटिव शक्ति हो, भूत प्रेत हो, मसान हो, चुड़ैल हो, डायन हो, जो भी कोई हो, पिचासनी हो, कोई भी शक्ति हो, उस शक्ति को हमारे घर से दूर करिए महारानी और हमारी रक्षा करिए। और जो हमें डर वर लगता है, सब चीज़ की आपको माता काली से बात कर लेनी है। करने के बाद अपने घर में पीली सरसों छिड़क देनी है। हर एक कमरे में, हर एक जगह में आपको बाथरूम तक में उस सरसों को छिड़कना है, क्योंकि दोस्तों पीली सरसों से आपकी नेगेटिविटी दूर जाएगी। और छिड़कने के बाद जो आपके पास बचती है, जो राई आप मतलब जो आपके पास पीली सरसों बचेगी, उस सरसों को आपको अपने घर से उतार कर मतलब सब जगह से घुमा कर माता काली का नाम लेके मंत्र का जाप करते हुए आपको चौराहे पे रख के आ जाना है। तो वो भूत जो प्रेत होगा वो चौराहे पर माता काली उसे बाँध कर डाल देगी, आपके घर से वो हमेशा के लिए चले जाएगा। तो ये छोटा सा उपाय है, इसे आप कर लेना। तो ठीक है दोस्तों, अब हम आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव। मैं विनती करूँगी माता काली से, माता काली आप सभी की सारी मनोकामनाएं जल्द से जल्द पूरी करें। खुश रहें आप और खुश रहे आपका परिवार। और माता काली आप सभी की हर एक इच्छा को जल्दी से पूरी करेगी। और चैनल पे नए हो तो सभी भक्त जुड़ जाइए। जय माता की, ओम नमः।